Hey guys, this is kapil chaudhary and welcome to the inspirall study YouTube channel. बच्चों, आज हम लोग carbon एंड इट्स कंपाउंड का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए, जिसका नाम है alkyl group. ये बच्चों ऐसा ग्रुप है या फिर कह सकते हैं कि ऐसा टॉपिक है आपकी class10 का कि इसके अंदर से बोर्ड में एक ना एक क्वेश्चन जरूर आपको मिल जाता है। लेकिन कुछ बच्चों को दिक्कतें आती हैं कि यार इस ग्रुप को कैसे समझा जाए। तो मैं आपके लिए एक कंप्लीट सॉल्यूशन वीडियो लेकर के आया हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कभी इस टॉपिक में दिक्कत नहीं होने वाली। चलिए खैर हम लोग इसको शुरू करते हैं। Alkyl group. बच्चों अगर आप alkyl group को पढ़ रहे हो तो आप एल्केन्स, एल्कीन्स और एल्काइंस तीनों को पढ़ करके आए होंगे। अगर पढ़ करके नहीं आए तो अगर आप एल्केन्स को भी पढ़ के आए हो तब भी alkyl group आप आसानी से समझ लोगे। कैसे समझ लेंगे बच्चों, ध्यान से सुनो। अगर हम लोगों के पास अपने एल्केन्स हैं, एल्केन्स कौन होते हैं? जो इस फॉर्मूले से बनते हैं, C N H two N plus two. तो पहले हम या तो एल्केन बना लें, उसके बाद एल्केन से alkyl बना लें, या अगर आपके पास एल्केन आपको पता हो तो आप लोग आसानी से बना लोगे alkyl. चलिए हम लोग एक एल्केन बना करके उससे alkyl बनाने की कोशिश करते हैं। पहले तो हमारा मकसद है एल्केन बनाना। अब एल्केन बनेगा इस फॉर्मूले से, तो हम लोग सबसे पहले carbon एटम का नंबर लेते हैं वन। तो जब वन लेते हैं तो हमारे पास सी एच फोर हमारे पास आ जाता है अपना कंपाउंड, ठीक है, या हम कह सकते हैं एक ऑर्गेनिक कंपाउंड आ गया हमारे पास, एक Hydrocarbon आ गया हमारे पास, है ना। चलिए अब सी एच फोर है, इस सी एच फोर से alkyl कैसे बनेगा? बच्चों ध्यान से सुनो, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये समझ आ गया ना तो कभी आपको alkyl group पढ़ने की जरूरत नहीं है। देखो बच्चों, जब भी आपका एल्केन आपके सामने हो, ठीक है, तो एल्केन में सी एच फोर यानी एच के फोर एटम है और carbon का एक एटम है। तो बस आपको एक छोटा सा काम करना है। क्या काम करना है? इस एच फोर में से एक एच गायब कर दो, यानी रिमूव कर दो। कैसे? सी एच थ्री और एक इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन छोड़ दो, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री। ये आपका जो एक हमने इलेक्ट्रॉन छोड़ा है इसका साइन है, ठीक है, बात को समझ रहे हो। अब इसको डेफिनेशन से थोड़ा समझिए। The group formed by the removal of one hydrogen atom from an alkane molecule, यानी किसी एल्केन में से आप अगर एक हाइड्रोजन निकाल दो तो आपका alkyl group बन जाता है। अब ध्यान से सुनिए बच्चों, आपका alkyl group ने ये बना दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों के नेमिंग ऑफ Hydrocarbon वाली वीडियो आपने देख ली होगी, तो जिसमें Carbon एटम एक होता है यानी वन होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, मेथ कहते हैं। तो जब हम लोगों के पास एक alkyl group का मेंबर होगा तो हम लोग Carbon एटम देखेंगे। अब Carbon एटम देख लिया कितना, वन है, तो वन है तो मेथ होगा। अब alkyl group का है तो बाद में लगा देंगे हम वाई एल, यानी सफिक्स में वाई एल लगेगा। तो ये कौन सा ग्रुप हो गया, मिथाइल ग्रुप हो गया, ठीक है। उसके बाद हम दूसरा बनाएंगे तो दूसरा हमारे पास होता है सी टू एच सिक्स। तो सी टू एच सिक्स में से एक, में से एक रिमूव कर दो, सी टू एच फाइव और एक लगा दो यहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन। देखेंगे कौन सा बनेगा, दो Carbon एटम है तो क्या होगा, एथ, ठीक है जी, और एक alkyl group है तो आप वाई एल लगा देंगे तो कौन सा ग्रुप बन गया, इथाइल ग्रुप। तो सेम तरीके से हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास ये एल्केन है, एल्केन में सी एच फोर है, सी टू एच सिक्स है। जब सी एच फोर को हम लोग बनाएंगे alkyl group, तो alkyl group जब बनेगा तो बच्चों ध्यान से सुनो, एक हाइड्रोजन का एटम रिमूव हो जाएगा, और जब रिमूव हो जाएगा तो आपका क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका alkyl group. अगर एक Carbon एटम है तो मिथाइल ग्रुप, दो Carbon एटम है तो इथाइल ग्रुप, अगर तीन Carbon एटम है तो प्रोपाइल ग्रुप, ऐसे ही ब्यूटाइल, ऐसे करके करके आपके, अ, डेकाइल तक ये बन जाएगा, ठीक है। ऐसे ही सी टू एच फाइव है, सी टू एच फाइव और एक इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया हमने इसमें फ्री। इस फ्री इलेक्ट्रॉन को छोड़ने का क्या कारण है, ताकि इसके साथ कोई और कंपाउंड, कोई और एलिमेंट इसके साथ बॉन्ड बना सके। जैसे सी एच थ्री है और सी एच थ्री एक इलेक्ट्रॉन फ्री है इसमें, तो इसमें हम लोग क्या कर लेंगे, एक इलेक्ट्रॉन किसको दे सकते हैं, हम किससे ले सकते हैं, हम लोग क्लोरीन को अगर लें तो हमारे पास ये बन जाएगा C H three C L, यानी एक अलग सा हमारे पास क्या बन जाएगा, कंपाउंड बन जाएगा। क्लियर है बच्चों? तो ये आपका methyl group, ethyl group, propyl group इसी तरीके से बनते हैं। अब इसके लिए एक फॉर्मूला भी है। अगर आप लोग फॉर्मूला यूज करते हो C N two N plus two, ये तो है एल्केन का, और अगर आप इसकी जगह पर केवल कर देते हैं C N H two N plus one, यानी इस टू की जगह पे यहां पे आपको वन करना है। अगर यहां पे आपने वन कर दिया तो आपका बन गया ये alkyl group, और अगर आपने यहां टू कर दिया तो ये बन गया आपका एल्केन। तो बच्चों ध्यान से सुनो, हाइड्रोजन एटम अगर रिमूव किया जाए किसी एल्केन से तो alkyl group का मेंबर बनता है। जितने Carbon एटम है उसी हिसाब से आप लोग मिथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, पेंटाइल ये सब बना सकते हो। ठीक है बच्चों, आज की वीडियो मुझे लगता है आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगेगी और आपके बोर्ड एग्जाम में भी काम आएगी, गारंटी है इस चीज़ की। बच्चों बस आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो ताकि और बच्चे भी इस वीडियो का आनंद ले पाएं। चैनल की वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, और शेयर और सब्सक्राइब करना तो आपका परम कर्तव्य है, क्योंकि आपका ही चैनल है, हम आप ही के बड़े भाई हैं, जो भी आप लोग समझें। सब्सक्राइब करना बच्चों बिल्कुल मत भूलना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।